Law of diminishing marginal utility के अजम्पशंस को समझने के लिए बच्चे, मतलब कि किसी भी कमोडिटी का अगर हम कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा कंटिन्यूसली फॉल होता चला जाता है। इसके अजम्पशन को समझने के लिए हम एक और पॉइंट पे आ गए, हम पॉइंट नंबर थ्री पे। बच्चे पॉइंट नंबर थ्री क्या कहता है हमारा? पॉइंट नंबर थ्री हमारा इंडिपेंडेंट यूटिलिटी के बारे में कहता है, इंडिपेंडेंट सेटिस्फेक्शन लेवल के बारे में कहता है। मतलब कि law of diminishing marginal utility को एप्लीकेबल करवाने के लिए कंटिन्यूसली किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन करते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कंटिन्यूसली फॉल होता चला जाता है। इस लॉ को एप्लीकेबल करवाने के लिए ये जरूरी है कि आपका इंडिपेंडेंट सेटिस्फेक्शन लेवल हो, इंडिपेंडेंट यूटिलिटी हो। ये अजम्पशन है, ऐसा होगा तभी ये लॉ एप्लीकेबल होगा, अदरवाइज ये लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। क्लियर है? तो इसमें इसका क्या मतलब है, इंडिपेंडेंट यूटिलिटी का मतलब वो समझते हैं पहले। बच्चे इंडिपेंडेंट का मतलब होता है पूरी तरीके से आजाद स्वतंत्र, जो किसी दूसरे पे डिपेंडेंट ना हो, उसको हम क्या बोलेंगे, इंडिपेंडेंट बोलते हैं। तो बच्चे फॉर एग्जांपल आप एक ग्लास वाटर पीते हैं, एक ग्लास वाटर आप ड्रिंक करते हैं, ठीक है, उससे आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। अब आपने क्या करा कि इमीडिएटली आपने सेकंड ग्लास वाटर भी आपने ड्रिंक कर लिया, तो अब आपका सेकंड ग्लास वाटर से सेटिस्फेक्शन लेवल फर्स्ट की कंपेरेटिवली आपको कम मिलेगा। ये तो है आपका law of diminishing marginal utility. लेकिन अगर आपने एक ग्लास वाटर आपने ड्रिंक किया, उसके बाद आपने कुछ तीखा, कुछ स्पाइसी आपने कंज्यूम किया, फिर आप सेकंड ग्लास ऑफ वाटर आप कंज्यूम कर रहे हैं, तो बच्चे इस केस में अगर आप जाकर के देखें तो आपका जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो फर्स्ट के कंपेरेटिवली में ज्यादा मिलेगा, क्योंकि अब आपका सेटिस्फेक्शन लेवल आपकी नीड्स पे ही नहीं, जो आपने दूसरी कम्युनिटी अभी स्पाइसी जो आपने कंज्यूम करा उस पे भी डिपेंड आपका कर रहा है। इससे वाटर की नीड्स आपकी ज्यादा हो चुकी है और वाटर से अब आपको पहले से ज्यादा आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। इसलिए कह रहा है इंडिपेंडेंट कंजम्पशन होना चाहिए। क्लियर है? तीखा खा करके, तीखा कंजम्पशन करने के बाद आप एक आइसक्रीम खा रहे हो, आपका सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, और नेक्स्ट कंज्यूम करोगे तो आपको क्या मिलेगा, कम मिलेगा। लेकिन आप नेक्स्ट कंज्यूम करने से पहले थोड़ा तीखा खा लो, फिर आइसक्रीम खाओ, तो आइसक्रीम के कंजम्पशन से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट के कंपेरेटिवली ज्यादा मिलेगा सेकंड आइसक्रीम से। तो यहाँ तो फिर law of diminishing marginal utility applicable नहीं होता है। तो इसके एप्लीकेबल होने के लिए क्या कंडीशन है, इंडिपेंडेंट कंजम्पशन हो, एक का कंजम्पशन दूसरी चीजों पर डिपेंड ना करे। क्लियर है? अगर आप एक कमोडिटी कंजम्पशन कर रहे हो तो फिर आप उसी का कंजम्पशन करते चले जाइए, वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए आपका सेटिस्फेक्शन लेवल। अगर वो इंडिपेंडेंट है तो आपका नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका लास्ट से कंपेरेटिवली कम होगा और law of diminishing marginal utility applicable होगा। तो क्या कह रहा है इंडिपेंडेंट यूटिलिटी में, क्या कह रहा है, आइए जरा देखते हैं थ्योरी में। It is assumed that all the Commodity consumed of a consumer are independent, it means MU1 commodity has no relation, एक कमोडिटी का कोई भी relation with MU of another commodity, दूसरे के साथ में नहीं होना चाहिए। क्लियर है? Further it is also assumed that one person utility is not affected by the utility is not affected by the utility of any other person. Clear ना? क्लियर है बच्चे? तो आपको by the utility is not affected of any other person. Clear है बच्चे? तो क्या है ये आपका ऑफ एनी अदर पर्सन। क्लियर है बच्चे? तो समझ में आपको ये अच्छे से आ गया है। कोई डाउट किसी बच्चे को तो आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं, आप मेरा कॉन्टेक्ट नंबर है, आप वहाँ पे आप MESSAGE करके आप पूछ सकते हैं। तो बच्चे law of diminishing marginal utility के एप्लीकेबल करवाने के लिए कंपलसरी कंडीशन क्या हो गई कि जैसे जैसे आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते हो नेक्स्ट टाइम मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल फॉल होता चला जाए। ये कब एप्लीकेबल होगा आपका, कब? जबकि आपका कंजम्पशन इंडिपेंडेंट हो, एक का कंजम्पशन, एक कमोडिटी कंजम्पशन दूसरी कमोडिटी पे डिपेंडेंट ना हो। अगर वो इंडिपेंडेंट है तो नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल और कंटिन्यूसली सेटिस्फेक्शन अगर आप कंजम्पशन कर रहे हो तो नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका फॉल डिमिनिशिंग होगा। तो ये अजम्पशन है कि ऐसा होगा तभी ये लॉ एप्लीकेबल होगा, तो ये होना चाहिए तभी ये लॉ एप्लीकेबल होगा। तो लॉ एप्लीकेबल करवाने के लिए ये चीजें क्या अजम्पशन है, ऐसा होना चाहिए। क्लियर है बच्चे? हाँ जी बच्चों, तो assumption of law of diminishing marginal utility कि अगर हम किसी भी कमोडिटी का कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा कंटिन्यूसली फॉल होता चला जाता है। इस रूल को एप्लीकेबल करवाने के लिए क्या-क्या अजम्पशंस हैं, उसमें से एक अजम्पशन है फोर्थ अजम्पशन। क्या कहता है ये? नो चेंज इन क्वालिटी। बच्चे ये लॉ तभी एप्लीकेबल होगा जब आप क्वालिटी कांस्टेंट रखेंगे, क्वालिटी को आप मेंटेन रखेंगे, क्वालिटी को आप सेम रखेंगे। क्लियर है? अगर फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आपने एक कमोडिटी का कंजम्पशन करा एक फर्स्ट यूनिट से, तो आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, और according to law of diminishing marginal utility second unit से तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होना चाहिए, फॉल होना चाहिए। लेकिन सेकंड यूनिट पे आपने क्या करा, क्वालिटी उसकी चेंज कर दी, काफी अच्छी क्वालिटी की कोई चीज आप ले आए और फिर उसका कंजम्पशन करते हैं आप, तो फिर मे बी हो सकता है कि आपको ज्यादा एंजॉय करें आप फर्स्ट आइसक्रीम के कंपेरेटिवली, तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा हो सकता है सेकंड आइसक्रीम से। तो बच्चे कोई भी चीज, मैंने ये नहीं कहा कि आप लो क्वालिटी की चीज कंज्यूम करें, अगर आप हाई क्वालिटी की चीज कंज्यूम कर रहे हैं तो आप फिर उसी क्वालिटी को मेंटेन रखें और कंटिन्यूसली कंजम्पशन करेंगे, तब ये लॉ जरूर एप्लीकेबल होगा, नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल कम होगा।
तो आप जिस भी यूनिट का, जिस भी क्वालिटी का कंजम्पशन करते हैं तो उसको आपको उसी, उस क्वालिटी को आपको मेंटेन रखना है, सेम आपको क्वालिटी रखना है और आप कॉन्टिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाइए, नेक्स्ट मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कॉन्टिन्यूसली फॉल होता चला जाएगा। तो no change in quality, quality में चेंज नहीं होना चाहिए, तभी ये लॉ एप्लीकेबल होगा। क्लियर है? तो ये अजम्पशन है लॉ को एप्लीकेबल करवाने के लिए ऐसा होना चाहिए, ये अजम्पशन हो गया, नो चेंज इन क्वालिटी। तो क्या कह रहा है, quality of the commodity consumed is assumed to be uniform, एक जैसा होना चाहिए। A second cup of ice cream with nuts and toppings may give more satisfaction, clear है, than the first one if the first ice cream was the without nuts. Clear है बच्चे? अगर आप फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं विदाउट नट्स, तो उससे भी एक सेटिस्फेक्शन मिला, बट मे बी हो सकता है सेकंड से ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिल जाए क्योंकि आपने क्वालिटी चेंज कर दी विद नट्स वाले सेकंड से, तो सेकंड सेटिस्फेक्शन लेवल फॉल होने की जगह क्या हो गया, वो इंक्रीज हो गया। क्यों? क्योंकि आपने इसकी क्वालिटी चेंज कर दी। तो law of diminishing marginal utility तब अप्लाई होता है जब आप उसकी क्वालिटी सेम रखते हो और कंटिन्यूसली इसका कंजम्पशन करते हो और इसके साथ साथ आप इसका एक रीजनेबल क्वांटिटी का कंजम्पशन करते हैं। तो क्या क्या हो गया आपके पास में कि आपके पास में एक तो ये हो गया कि आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करने चाहिए, दूसरा क्या हो गया आपके पास में रीजनेबल क्वांटिटी का कंजम्पशन करने चाहिए आप। क्लियर है बच्चे? और इसके साथ साथ क्या हो गया आपका कि आपके पास में आपके क्वांटिटी में कोई भी चेंजेस नहीं, क्वालिटी में कोई भी चेंजेस आप इसमें नहीं करेंगे। तो इस तरीके से बच्चे हम फोर्थ पॉइंट तक हम पढ़ चुके हैं law of diminishing marginal utility के अजम्पशन में। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा, अगर आपने क्वालिटी चेंज कर दी तो आप ये एक्सपेक्ट मत करना कि आपका नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल डेफिनेटली फॉल होगा। जरूरी नहीं है फॉल होगा, वो तब फॉल होगा जब आप इस अजम्पशन के साथ में चलेंगे कि क्वालिटी उसकी क्या रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए, कांस्टेंट रहनी चाहिए, मेंटेन रहनी चाहिए, यूनिफॉर्म रहनी चाहिए। फिर कोई भी चीज कितनी भी हाई क्वालिटी क्यों ना हो उसको यूनिफॉर्म रखिए, उसको सेम रखिए। तो अगर आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाएँगे तो जो नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका वो लास्ट से कंपेरेटिवली डेफिनेटली कम होगा। बट कंडीशन क्या है कि इसकी क्वालिटी आप क्या करें, सेम रखें। क्लियर है बच्चे?